स्वागत है साथियों आपका अपने YouTube channel Student Saathi में। अभी आपने रिसेंटली जितने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस हुए होंगे और BPSC का जो सेवेंटी फिफ्थ स्थापना दिवस था जिसमें सीएम ने भी अपनी बात को रखी, तो उससे आप अवगत होंगे। तो हम लोगों ने वेट किया, न्यूज़पेपर में जितने भी कटिंग्स थे उसका कंप्लीट कलेक्शन निकाला और उसके बाद हम लोग ने सोचा कि एक सिलसिलेवार तरीके से जो जो घटनाक्रम घटित हुए हैं अभी फिलहाल BPSC में, पीटी के लिए या मेंस के लिए जो भी updates हैं, या किस तरीके से आपको कॉपी लिखना है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के इम्प्लीमेंटेशन की बात हो रही है, इन सभी चीज़ों पे हम लोग एक एक करके चर्चा करते हैं। और ये पांच अहम बातें जो है हर एक BPSC एस्पिरेंट को जानना बेहद ज़रूरी है, क्योंकि ये prelims as well as mains दोनों examination के लिए है। प्रीलिम्स जो 69th आने वाला है और मेंस जो 68th आपका होने वाला है, जो thirty five hundred and nineteen students जिन्होंने क्वालिफाई किया आपके पीटी का examination, तो उनका जो मेंस होने वाला है। तो कुछ updates है उसको हम लोग देखेंगे एक एक करके। तो सबसे पहले एक हम लोग भास्कर का कटिंग देख लेते हैं। ये इसमें BPSC के Chairman Atul Prasad जी ने साफ साफ कहा है कि BPSC पैटर्न में कंप्लीट अब बदलाव हो गया है और अनुपयोगी कोर्सेज हटेंगे, बदले पैटर्न के साथ 68th मुख्य परीक्षा 12, 17 और 18 मई को। ये सबसे पहला आपका अपडेट है कि examination का डेट और टाइम अनाउंस हो गया है। फर्स्ट शिफ्ट में क्या होगा, सेकंड शिफ्ट में क्या होगा, उसको भी हम लोग देख लेंगे। वो आप लोग जानते भी होंगे उसको कि किस किस शिफ्ट में examination होने वाला है और पूरा कंप्लीट जो पैटर्न है वो चेंज होने वाला है। ठीक है, अब एक जैसी परीक्षाओं के लिए कॉमन पीटी और मेंस में उत्तर क्रमवार और निर्धारित जगह में ही लिखने होंगे। ये पीटी और मेंस दोनों के लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट है। PT as well as mains के लिए दोनों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट है। पीटी में आपका आप देख सकते हो कि एक कॉमन पीटी examination होगा, मतलब जो भी BPSC डेढ़ सौ क्वेश्चंस का जो भी एग्जाम कंडक्ट कराता है, तो जो जो एग्जाम्स उसमें आते हैं, लाइक सीडीपीओ हो गया या ऑडिटर हो गया, तो उन सभी का एक कॉमन पीटी examination होगा 69 से, जिसको हम लोग जानते भी हैं। एक ऑफिशियल अनाउंसमेंट यहाँ पे आ गया है। ठीक है, उसके बाद कहा जा रहा है कि मेंस में उत्तर क्रमवार और निर्धारित जगह में ही लिखने होंगे। मेंस में हम लोग आंसर राइटिंग करते हैं तो हम लोग कभी-कभी प्रॉपर सीक्वेंस में नहीं लिखते हैं। ठीक है, तो उसके कारण क्या होती है कि जब कॉपी स्कैन होके जब भी एग्जामिनर के पास जाती है, तब जब एग्जामिनर कंप्यूटर पे कॉपी को चेक कर रहे होते हैं तो pages by pages go through करने में इश्यूज होता है, क्योंकि चेयरमैन साहब ने भी रिसेंटली कहा था कि जी एस वन और जी एस टू को ही चेक करने के लिए 28 एग्जामिनर शायद उन्होंने कहा था कि लगे हुए हैं। और इशू क्या हो रहा है कि एक क्वेश्चन एक एग्जामिनर चेक करता है और कभी कोई, कभी कोई स्टूडेंट होता है, कभी कोई एस्पिरेंट होता है कि उसने फलाने पेज में उसी का आंसर लिख रखा है, तो किसी ने फलाने पेज में लिख रखा है, तो इसके कारण पेजेस बाय पेजेस जो है, पेजेस को पलटने में कंप्यूटर स्क्रीन पे इश्यूज हो रहा है एग्जामिनर को। तो ये इसके कारण क्या होता है कि examination का जो आपका रिजल्ट आता है उसमें डिले होता है, आपका कॉपी चेकिंग में डिले होता है, examination का रिजल्ट में डिले होता है, क्योंकि मैक्सिमम जितने भी कॉपी चेक करने वाले हैं वो लोग रिटायर्ड प्रोफेसर्स हैं या किसी यूनिवर्सिटी या कॉलेज में अभी भी पढ़ा रहे हैं, लेक्चरर हैं, तो एज का भी इशू है जो कि चेयरमैन साहब ने कहा। तो अब हम लोगों को क्या है कि मेंस में हम लोग अगर आंसर राइटिंग कर रहे हैं तो हम लोगों को उत्तर क्रमवार मतलब सीक्वेंस में हम लोगों को अपना आंसर लिखना होगा, उत्तर को क्रमवार लिखना होगा और निर्धारित जगह पे ही उत्तर को लिखना होगा, ताकि जो कॉपी चेक करने वाले जो हैं उनको कोई इश्यूज ना हो पेजेस बाय पेजेस रोम करने में, एंड अलॉन्ग विद that उनको इश्यूज ना हो पढ़ने में आपके क्वेश्चंस को। तो ठीक है, ये दो चीज़ इंपॉर्टेंट निकल के आ रहा है यहाँ पे। तीस सितंबर को होने वाली 69th PT examination के लिए एक ही परीक्षा का नियम लागू होगा। कॉमन पीटी एग्जामिनेशन है, ये आपका प्रीलिम्स के लिए हो गया। पीटी कॉमन मेंस का कट ऑफ अलग होगा, ठीक है। पीटी तो आपका कॉमन होगा सभी का, लाइक अगर आप BPSC के लिए अपीयर हो रहे हो या सीडीपीओ के लिए, ऑडिटर के लिए हो रहे हो, तो सभी का पीटी सेम होगा, कॉमन होगा, लेकिन कट ऑफ सभी का अलग अलग निकलेगा। जो लोग मेंस के लिए क्वालिफाई करेंगे, सीडीपीओ के लिए कट ऑफ अलग होगा, ऑडिटर के लिए अलग होगा, BPSC के लिए अलग होगा, सीसी एग्जामिनेशन जो होता है उसके लिए अलग होगा। तो ये एक इंपॉर्टेंट अपडेट। BPSC कम या अधिक अंक देने पर इंटरव्यू बोर्ड को बताना होगा, ये <clears throat> मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी ने भी कहा था स्टेज से कि कभी कभी क्या होता है कि कुछ आ, कुछ स्टूडेंट्स जो होते हैं लिखित परीक्षा में, रिटन एग्जाम में बहुत अच्छा स्कोर कर लेते हैं, बट इंटरव्यू में उनको इतना कम मार्क्स आता है कि फाइनल मेरिट लिस्ट में उनका नाम नहीं आ पाता। तो ये कहीं ना कहीं एक तरीके का ज्यादती है और इसमें कभी भी ये नहीं होता था, कभी भी जांच नहीं होता था कि हाँ इंटरव्यूअर ने क्यों कम मार्क्स दिए उस प्रॉपर स्टूडेंट को, क्योंकि बहुत सारे छात्र संगठन पूरा कंप्लीट वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग का भी मांग रख रहे थे कि जो भी इंटरव्यू होते हैं, जो भी पैनलिस्ट जब इंटरव्यू लेते हैं, स्टूडेंट्स का साक्षात्कार होता है, उसका कंप्लीट वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग दिया जाए। तो वो ना करके जो है यहाँ पे एक चीज़ आपको यहाँ पे ऐड किया गया है चेयरमैन साहब के द्वारा कि BPSC कम या अधिक अंक देने पर इंटरव्यू बोर्ड को बताना होगा कारण। अगर आप थर्टी परसेंट से कम मार्क्स देते हो और एट्टी परसेंट से ज़्यादा मार्क्स देते हो, ये आपका थ्रेशोल्ड है। थर्टी परसेंट से कम, less than thirty percent and more than अगर आप एट्टी परसेंट देते हो तो आपको कारण बताना होगा, ज़्यादा दिया तो क्यों दिया, कम दिया तो क्यों दिया। तो चलो ये एक आपका बढ़िया न्यूज़ निकल के सामने आ रहा है। थर्टी परसेंट से कम या अस्सी परसेंट से ज़्यादा नंबर आता है तो इंटरव्यू बोर्ड को एक्सप्लेन करना होगा, ठीक है। अड़सठवीं मुख्य परीक्षा आपकी बारह मई को है, ठीक है ना। बारह मई को आपकी अड़सठवीं की मुख्य परीक्षा है, टाइम एंड डेट आपका अनाउंस हो चुका है। बारह मई को आपका जीएस पेपर वन होगा, फर्स्ट शिफ्ट में होगा, वो दस बजे से एक बजे तक जीएस पेपर वन। और फिर सत्रह मई को आपका जीएस पेपर टू होगा फर्स्ट शिफ्ट में, यानी कि दस बजे से एक बजे, और उसके बाद दो बजे से पाँच बजे यानी कि हिंदी होगा आपका सेकंड शिफ्ट में। उसके बाद अठारह मई को जो है आपका निबंध का पेपर होगा फर्स्ट शिफ्ट में, यानी कि दस बजे से एक बजे तक, और जो आपका ऑप्शनल पेपर है वो आपका होगा दो बजे से पाँच बजे तक। ऑप्शनल के लिए बहुत लोग कंफ्यूज थे कि ऑप्शनल मार्क्स जो है, ऑप्शनल में जो टाइम अलाउड है वो थ्री आवर्स है कि टू आवर्स है, तो यहाँ पे क्लैरिफाइड हो गया कि दो घंटे का आपका ऑप्शनल का ऑब्जेक्टिव टाइप का आपका एग्जाम होगा। अड़सठ मेंस में उत्तर लिखने के लिए तय होगा स्थान।
जो मैंने आपको बताया कि सीक्वेंस से ही आपको अपना आंसर लिखना है, ठीक है ना, सीक्वेंस वाइज आपको अपना आंसर लिखना है और निर्धारित स्थान पर ही जो स्थान दिया गया है कॉपी में जहाँ पे आपको उत्तर लिखना है वहीं पे आपको अपना उस, आ, उस पर्टिकुलर क्वेश्चन का आंसर वहीं पे आपको लिखना है। ये नहीं कि आप किसी रैंडम पेज में जाके कोई रैंडम क्वेश्चन लिख रहे हो, आपको सिंक्रोनाइज मैनर में कॉपी लिखना होगा ताकि जो कॉपी चेक करने वाले हो उनको इशूज़ ना हो, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। BPSC के तीन सदस्यों के लिए मनोनयन का काम पाँच दिनों में करे पूरा, ये अभी मुख्यमंत्री का आदेश है, क्योंकि तीन सदस्य का जो है वैकेंसी अभी भी है BPSC के बोर्ड में, तो उसमें कहा गया है आ, कि आप जल्दी से जल्दी ये काम पूरा कीजिए और BPSC को और भी दुरुस्त कीजिए, क्योंकि सीएम ने ये भी कहा है कि मैक्सिमम नंबर ऑफ जो भी वैकेंसीज आती है अब उसका भार भी BPSC को ही सौंपा जाएगा। जो भी एग्जामिनेशंस कंडक्ट होते हैं अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट काइंड्स ऑफ, उसका कंप्लीट भार अब BPSC को ही दिया जाएगा, क्योंकि BPSC बहुत अच्छा काम कर रही है according to the chief minister of Bihar. दस लाख युवाओं को नौकरी व दस लाख दस लाख को रोजगार के लिए तेजी से करे काम, ठीक है। दस लाख जो जॉब का जो अनाउंसमेंट था उसके लिए कहा गया कि तेजी से काम कीजिए। केंद्र के सभी मंत्रियों को दी जाती है सुरक्षा, तो ये आपका दूसरा न्यूज़ है। यहाँ पे स्थापना दिवस समारोह में आपको दिख रहे होंगे सीएम नीतीश कुमार, तो ये हो गया। उसके बाद पेपर लीक, यहाँ पे एक राज्यपाल यानी कि गवर्नर का भी एक स्टेटमेंट आया कि पेपर लीक व नेपोटिज्म से BPSC को दोष मुक्त रहना होगा। मतलब जो भी पेपर लीक बीच में जो हुआ था उसके बाद BPSC ने बहुत अच्छा कमबैक किया, सभी एग्जामिनेशन को सक्सेसफुली कंडक्ट कराया गया। तो उसके बारे में कहा गया कि पेपर लीक एंड नेपोटिज्म की अगर अधिकारी का बेटा है तो उसको अगर पार्शियलिटी उसके साथ ना हो, मतलब आ, सेम आ, सभी के लिए सेम एक ही एग्जामिनेशन हो, सेम क्राइटेरिया हो जो सबको फुलफिल करके फाइनल मेरिट लिस्ट तक पहुंचना हो, यहाँ पे कोई नेपोटिज्म नहीं चलने देंगे। ये राज्यपाल का स्टेटस है, स्टेटमेंट है, और ये पचहत्तरवां स्थापना दिवस पे उन्होंने अपना स्टेटमेंट दिया। तो ये था मुख्य पेपर कटिंग, जिससे आपको pre as well as mains examination के लिए कंप्लीट आइडिया लग गया होगा क्या क्या चेंजेस हैं। और एक बार हम लोग मोटे मोटे तौर पे एक बार और फटाफट देख लेते हैं। जो मैंने बताया कि इंटरव्यू में अगर थर्टी परसेंट से कम आता है, एटी परसेंट से ज़्यादा आता है, तो रिटर्न में देना होगा इंटरव्यूअर्स को, इंटरव्यू के इंटरव्यूअर के पैनल को कि क्यों ऐसा उन्होंने किया। उसके बाद हम लोगों ने exam date के बारे में तो देख ही लिया, फर्स्ट शिफ्ट सेकंड शिफ्ट में जो जो एग्जामिनेशन है। और एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट यहाँ पे ये भी है कि जो भी क्वेश्चंस के अगेंस्ट में हम लोग अपना इशू रेज करते हैं, आ, क्योंकि इस बार BPSC ने जवाब भी मांगा था उन सारे स्टूडेंट से जिन्होंने BPSC का आयोग का टाइम वेस्ट किया। एक बार आंसर देने के बाद भी दोबारा उन्होंने सेम इशू को रेज किया था BPSC आयोग के सामने, तो उसके कारण उनसे कारण पूछा गया है और उनको बोला गया कि आप कारण बताइए, अदरवाइज आप पे कहीं ना कहीं किसी ना किसी तरीके से एक्शन लिया जाएगा। तो यहाँ पे अब BPSC क्या कर रहा है, पहले तो आपको ईमेल के जरिए जो है अपना इशू रेज करना था। हम लोगों ने देखा था कि जो भी 68 में जो भी कंप्लेंट्स है, जो भी रेज किए गए थे स्टूडेंट्स के द्वारा जिन जिन क्वेश्चंस में, तो ईमेल के थ्रू आपको अपना इशू रेज करना था। बट अभी अध्यक्ष साहब का अनाउंसमेंट आया है कि वो पोर्टल के थ्रू लेंगे लेंगे। जो भी कंप्लेंट्स है, जो भी इश्यूज है, वो पोर्टल के थ्रू ही अब स्टूडेंट सबमिट कर पाएंगे। पहला बार तो वो सबमिट कर सकते हैं, और अगर पहला बार अगर उनका कंप्लेंट को रिजेक्ट कर दिया गया, अगर किसी क्वेश्चन के अगेंस्ट में उन्होंने कंप्लेंट रेज किया एक पर्टिकुलर स्टूडेंट ने और उसको अगर आयोग ने रिजेक्ट कर दिया, तो दोबारा अगर वो फिर से करते उसी चीज़ को तो पाँच सौ रुपये का फ़ाइन दिया जाएगा। पाँच सौ रुपये का फ़ाइन दिया जाएगा अगर प्रॉपर उनके पास साक्ष्य मौजूद नहीं है स्टूडेंट के पास। अगर वो एक बार इशू रेज करते हैं एक पर्टिकुलर क्वेश्चन के सामने और अगर आयोग उसको रिजेक्ट कर देता, तो अगर फिर से दोबारा करते हैं तो 500 रुपीज़ का फ़ाइन दिया जाएगा। और इस बार जो है आपका ईमेल के जरिए नहीं बल्कि पोर्टल के जरिए आपको अपना इशू रेज करना है। ये एक इंपॉर्टेंट था। क्वेश्चन वाइज आंसर हम लोगों को लिखना है, ये तो हम लोगों ने देखा कि सीक्वेंस मैनर में हम लोगों को आंसर लिखना है। ये क्यों हो रहा है? क्योंकि कॉपी चेक करने में बहुत टाइम लगता है, बहुत इशूज़ होती हैं, क्योंकि कंप्यूटर में स्कैंड कॉपीज सेव होती हैं और जैसे जैसे पेपर में एग्जामिनर स्क्रॉल करते हैं या पेजेस बाय पेजेस जाते हैं तो उनको कहीं ना कहीं इशू होता है, जिसके कारण आपका टाइम बहुत ज़्यादा कंज्यूम हो रहा है पेपर चेक करने में, साथ ही साथ रिजल्ट अनाउंस करने में भी बहुत टाइम वेस्ट हो रहा है। तो इसके कारण जो है आपको अब सीक्वेंस में और निर्धारित जगह पे ही अपना उत्तर लिखना है। और एक जो है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का जिक्र और चैट जीपीटी का भी जिक्र हम लोगों ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में अगर सुना होगा। चैट जीपीटी जिसके बारे में बहुत ज़्यादा चर्चा है कि एक artificial intelligence based chat bot है जिसमें अगर आप कोई भी क्वेश्चन डालते हो तो उसका आंसर देता है। हालांकि ये रिलायबल नहीं है, प्रासंगिक नहीं है आजकल के दौर में, क्योंकि UPSC का एग्जाम हम लोगों ने देखा कि थर्टी परसेंट ही ये स्कोर कर पाया, कट ऑफ नहीं क्वालिफाई कर पाया था चैट जीपीटी जब इसको UPSC का पेपर दिया गया सॉल्व करने के लिए। तो तो प्रासंगिक तो नहीं है हालांकि, लेकिन ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस में इश्यूज हो सकता है। आ, और जो लंबे लिखने वाले जो रिटन एग्जामिनेशंस होते हैं मेंस में, उसमें इसकी रिलायबिलिटी हो सकती है, इसकी इंटीग्रिटी हो सकती है। तो ये एक आ, मतलब छोटा सा एक जिक्र किया गया था यहाँ पे आयोग के अध्यक्ष के द्वारा कि हम लोग आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को भी इंप्लीमेंट कर सकते हैं मेंस के कॉपी को चेक करने के लिए। हालांकि ये प्रासंगिक नहीं है, रिलायबल नहीं है चैट जीपीटी अभी भी। तो ये मुख्य मुख्य क्रमवार सीक्वेंस फॉर्मेट में हम लोगों ने, सिलसिलेवार फॉर्मेट में हम लोगों ने आपके लिए पूरा complete newspaper cutting and along with that जो भी BPSC mains और BPSC PT में जो भी चेंजेस होने वाले हैं, जो भी updates होने वाले हैं एग्जामिनेशन को लेके या how to right answer को लेके या जो कॉमन एग्जाम होगा उसको लेके या कट ऑफ को लेके, उन सभी चीज़ों के बारे में हम लोगों ने चर्चा की। आशा करते हैं वीडियो आपको पसंद आया हो। उनहत्तरवीं की तैयारी अगर आप लोग कर रहे हो तो हमारा NCERT based test series, जिसका लिंक हमारे आपका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप वहां से जाके चेकआउट कर सकते हो। Complete NCERT based test series है, link is in the description.
और सभी साथियों को आने वाले एग्जामिनेशंस के लिए ढेर सारी शुभकामनाएं and all the very best. Thanks for watching this video. Thank you.